ज्यादा तर लोग सिर्फ अपने comfort zone में काम करना पसंद करते हैं वो बस एक सिक्यो कोना धूधते थे और उसी कोने अपने अपनी पूरी जिन्दगी बिताने के लिए सोचते हैं। असल में इस दुनिया में दो तरह के लोग हैं एक वो जो सिर्फ जी हुजूरी करना जानते हैं सिर्फ हां में हां मिलाकर आगे बढ़ना जानते हैं और दूसरे वो जो अपने दम पर लोगों के हां में हां ना मिलाकर उनके हिसाब से जो चीज सही है वो चीज करके उचायों क सिखर को छुने की ताक्त रखते हैं ये जो जी हुजूरी करने वाले लोग होते हैं न ये सिर्फ वही करते हैं जो इनका मालिक इन्हे करने को कहता है इसलिए इन्हे मिलता भी उतना ही है जितना इनका मालिक इन्हे देता है और जो अपने दम पर अपने आपको सही साबित करत उन्हें उतना मिलता है जितना उनके सोच उन्हें देने के सपने दिखाते हैं, असल में अपने दम पर जीने की ताक्त सब में नहीं होती, कोई बहुत खाशी होता है जो गधों के जुन से निकल कर शेरों की तरह रास्ता बनाना जनता है, अपने देखा होगा की गधा कैसे मे गुलामी करता है वो बहुत जीतोर मेहनत करने के बाद भी रहता आखिर गधा ही है। लेकिन शेर वो पुरे दिन सोता है लेकिन जब समय आता है शिकार का तब वो अपनी पूरी ताक्त लगा देता है शिकार करने में वो अपना लीडर खुद होता है। शेर कभी किसी की गुलामी नहीं कर सकता, जतनी मेहनद गधा पुरे दिन में करता है उतनी मेहनद शेर एक मिनट में करता है लेकिन उसके द्वारा एक मिनट में की गई मेहनद गधे द्वारा की गई दिन की मेहनद से कई गुना होता है, शेर जब एक बार शिकार करता है तो फिर उसे दो-तीन दिन तक शिकार करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन गधा अगर एक दिन काम ना करे तो उसका काम नहीं चल सकता। उसका मालिक उसे भगा देगा। जी हुजूरी हो लोग करते हैं उनकी मेहनत सफल तो होती है पर काम वही करना पड़ता है जो उनका मालिक उन्हें करने को बोलता है। वो बोलेगा की चाय लेकर आ तो चाय लानी पड़ेगी। वो बोलेगा कि टेबल पर थोड़ा कपा मार दे तो कपा मरना पड़ेगा पर अगर तुम शुरू में ही टोग दोगे कि मेरा जो काम है उसके आला और कोई काम नहीं कर सकता मैं तो तुम्हारे सीनियर की हिम्मत नहीं होगी कि दुबारा ये चीज बोले जी हुजूरी करते करते अगर तुम उचाई पर पहुँच भी जाते हो तो उन लोगों के नजर में तुम्हारी इज़्जत वही रहेगी कि हमारे वज़े से ही वह पहुँचा है पर अगर तुम अपने दम पर उचाई पर पहुँचने की हिम्मत रखते हो तो इस दुनिया का कोई भी आदमी नजर उठाने से पहले सो बार सोचेगा और अगर नजर उठती भी है तो उन आपों में इतनी आदर, प्यार और सम्मान होगा कि तुम्हारा सीना गर्ब से और च की दिलवाता है की तू कमजोर है और अपने दिल दिमाग की नहीं अपने दिल दिमाग को कंट्रोल में रखो अपने मन को कंट्रोल में रखो ये पूरी दुनिया भगवान ने आपको पूरे सम्मान से जीने के लिए दी है इश्वर के अलावा ये सिर कही जुकाने से पहले सो बार सोचना की जहां मैं सिर जुका रहा हूँ वो इस लायक है भी या नहीं। काम करो बहुत करो पर कभी अपने आपको किसी के पैरों में गिराना मत और ना की किसी के आगे इतना जुकना की वो आपके कमर को पावदान समझने लगे।